Hello all of you, फिर से जिज्ञान की टीम सेंटर पे आ चुकी है। अंदर NEET का एग्जाम चल रहा है, कुछ ही दिनों में बच्चे बाहर आएंगे। तो हम लोग थोड़ा पहले आ गए थे तो कुछ पेरेंट्स हमें मिले हैं, उनसे हम पूछते जानते कि कैसी तैयारी करते थे उनके बच्चे। तो सर है, सर आप कौन दे रहा है आप एग्ज़ाम?
डॉटर मेरी दे रही है,
अच्छा, ये फर्स्ट अटैम्प्ट है।
फर्स्ट टाइम है।
अच्छा, कौन से स्कूल से हैं वो?
MVN से,
MN 17 से
MVN Aravalli से उसने 12th करा है और आकाश इंस्टीट्यूट साउथ एक्स से उसने कोचिंग ली है।
अच्छा, आकाश की स्टूडेंट है। ओके, तो कैसी थी इस बार उनकी तैयारी? मॉक टेस्ट वगैरह में क्या मार्क्स आ रहे थे?
अब आप 500
500 550 की उसमें चल रही थी।
मतलब 500 550 मार्क्स आ रहे थे मॉक टेस्ट में, है ना? और क्या मतलब बायो स्ट्रांग है उनका?
बायो ज़्यादा स्ट्रांग है उनका,
बायो।
बायो स्ट्रॉन्ग है।
बायो स्ट्रांग है।
केमिस्ट्री मनीष मित्तल से पढ़ रही थी, मनीष मित्तल पढ़ाते हैं, ग्रेविटास के नाम से उनका इंस्टीट्यूट है, और केमिस्ट्री वो टीच कर रहे थे।
और मैं तीनों सब्जेक्टों में ठीक है, पर बायो ज़्यादा स्ट्रांग है।
तो फिर आकाश में जैसे जो रैंक्स आती थी इंस्टीट्यूट में, तो उसे लग रहा है कि इस बार अच्छा मतलब हो जाएगा फर्स्ट अटेम्प्ट में?
वो पेपर के ऊपर है मेन, तो बच्चे ने अपनी पूरी मेहनत करी है जी। रात को उठ उठ के पढ़ना, सारी सारी रात पढ़ना, बहुत मेहनत करी है।
अच्छा, और बच्चों के साथ पेरेंट्स का क्या चैलेंज रहता है इतने बड़े एग्जाम्स को लेकर?
पेरेंट्स का मोटिवेशन प्लस बच्चों के सपोर्ट करना कि भाई तुम कर सकते हो, करो, और उनके साथ रहना हर टाइम।
मोटिवेशन
मदर का तो यही रहता है कि घर में रह के बच्चे को सपोर्ट करना कि बेटा तू कर सकती है, कर। और फिर उनको बच्चे को अपना भी फालतू इधर उधर नहीं इधर उधर जाना, ताकि बच्चे को ये ना लगे मम्मी पापा तो घूम रहे हैं, मैं ही पढ़ती रहती हूँ हर टाइम। तो मदर का तो पूरा रोल रहता है जी घर में।
अच्छा, बहुत सारे ऐसे भी पेरेंट्स देख रहे होंगे जिनके बच्चों की शायद इस बार तैयारी अच्छी नहीं होगी, तो क्या आप लगता है कि मतलब अगर NEET में फर्स्ट अटेम्प्ट या कितना अटेम्प्ट देना चाहिए, और अगर ना भी हो तो क्या अदर ऑप्शन लेके चलना चाहिए? आपका कोई प्लान?
नहीं, मेरा तो ये है कि अगर भाई एक बार कोशिश करो, अगर बच्चा करने लग, अभी इस बार देखो कितने नंबर आते हैं, अगर लगता है कि भाई और अच्छे ला सकता है तो करवाओ दूसरी बार।
इस डिपेंड टू बच्चे पे डिपेंड करता है कि बच्चा क्या चाहता है।
बच्चे पे डिपेंड करता है बच्चा क्या चाहता है, प्रेशर नहीं होना चाहिए।
अगर बच्चे को लगता है कि मेरे को सेकंड टाइम देना चाहिए तो उसको डेफिनेटली ऑप्शन देना चाहिए।
हाँ,
ठीक है, और MBBS के अलावा आप लोग क्या ऑप्शन लेके चलते हैं? अगर कोई मेडिकल का स्टूडेंट है तो क्या वो और कर सकता है? आप पेरेंट्स के नज़रिए से क्या ऑप्शन?
मेरा तो यही है कि MBBS ही करे, फिर वो BSc वगैरह आ जाता है फिर,
अभी तो हमने
तो देखो, सभी पेरेंट्स का यही रहता है कि उनका बच्चा अच्छा करे, है ना? वैसे ही ये
क्योंकि मेहनत करी है बच्चे ने इतनी, तो हम भी चाहते हैं हमारे बच्चे का आए नंबर, क्योंकि रातों को जग के पढ़ना बहुत मुश्किल है जी, हम भी समझते हैं इस चीज़ को।
ठीक, बिल्कुल सही। अच्छा, कितने देर पढ़ती थी आपकी बच्ची, क्योंकि उन्हें बोर्ड भी देना था इस बार, है ना?
हाँ जी, पूरा उस पढ़ाई में ही दिन जाता था, कोई मुश्किल से आधा घंटा उसको रहता था कि खाना खा लो, सुबह भी उसको पढ़ना ही है, सारा दिन उसका लगा ही रहता था 10 से 12 घंटा, और फिर रात सारी रात लगी रहती थी।
घंटे कितना टोटल ड्यूरिंग टाइम कितना था स्टडी का? <coughs> 10 से 12 घंटे की स्टडी थी।
देखो, 10 से 12 घंटे एवरेज इनके बच्चे पढ़ती थी, तो हमारा बेस्ट ऑफ लक है कि अच्छा करे वो। तो thank you.
बस मेरे को तो खुद यही है कि अच्छा हो जाए बस।
हाँ बिल्कुल अच्छा होगा, हम लोग का बेस्ट विशेष है। Thank you.
यूट्यूब पर आप सबका स्वागत है। तो आप देख सकते हैं कि आज जो है NEET का एग्ज़ाम है, पेरेंट्स बैठे हुए हैं काफ़ी सारे। तो मैं आपको एक पेरेंट्स से मिलवाती हूँ जो अपना व्यू देंगे कि 3 घंटे से यहाँ पे वेट कर रहे हैं, तो क्या कहना चाहेंगे। मैम उनसे बात कराते हैं आपकी एक बार। Hello ma'am please.
हाँ, Hello, नमस्कार जी।
तो मैम एक बार नाम बताएं अपना।
हाँ, मेरा नाम अशोक है, मैं पलवल से हूँ।
अच्छा, तो आपका बच्चा यहाँ पे एग्ज़ाम देने के लिए आया है।
हाँ हाँ हाँ, मेरी बेटी है नताशा, वो एग्ज़ाम देने आई है।
ओके ठीक है, तो ये उसका फर्स्ट अटेम्प्ट है या सेकंड है?
उसका सेकंड है।
ओके, तो मतलब आप यहाँ काफ़ी देर से बैठे हुए हैं, तो मतलब आप कैसा फील कर रहे हैं कि मेरा बच्चा एग्ज़ाम दे रहा है, तो मतलब क्या है आपकी फीलिंग?
हाँ, मेरी फीलिंग तो यही है कि उसके 720 में से आउट ऑफ 720 आए।
नहीं बिल्कुल मैम, हम भी यही चाहते हैं कि बच्चे के 720 से 720 आए। तो मतलब वो किस तरीके से अपना मतलब टाइम डिवोट करती है यहाँ पे, जैसे क्लासेस वगैरह जाती होगी या फिर जिस तरीके से वो मतलब सब्जेक्ट्स पढ़ती है, तो क्या मतलब पूरे दिन उसका पढ़ना रहता है या किस तरीके से प्रिपेयर करती है?
हाँ हाँ। नहीं नहीं, वो सुबह तो मतलब अपना क्लासेस ज्वाइन करती है, उसके बाद फिर अपना आधा एक घंटा आराम करके फिर अपना शेड्यूल बनाती है।
हम्म हम्म
जैसे उसने 2 घंटे केमिस्ट्री पढ़ी, 2 घंटे फिजिक्स पढ़ी, फिर 2 घंटे उसने केमिस्ट्री पढ़ी, फिर उसके बाद अपना सॉल्यूशन पेपर उनको सॉल्व करती है।
हम्म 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 हम्म। मैम आपको पता होगा कि इस बार 25 लाख से ज़्यादा बच्चे बैठ रहे हैं इस एग्ज़ाम में, तो मतलब कंपटीशन तो टफ होने वाला है और मार्क्स की जो कट ऑफ जाती है, तो जैसे जनरल कैटेगरी हो तो और भी ज़्यादा जाती है, बाकी अगर तो अदर कास्ट है उसमें भी कम नहीं है।
हाँ। हम्म। हाँ हाँ हाँ।
तो हम भी प्रेयर करते हैं कि भाई आपके बच्चे को कहीं अच्छी जगह पे MBBS में ही कहीं मतलब सीट मिल जाए उसके लिए।
हम्म।
तो मतलब आप मुझे एक बार ये बताना चाहें कि बच्ची आपकी जैसे प्रिपेयर कर रही है, तो मतलब आजकल उसे कैसा फील लग रहा था कल, आज जैसे उसका एग्ज़ाम है?
उसको थोड़ा बर्डन तो था, बट वो ये कहती मम्मी फिर भी मैं कूल हूँ।
अच्छा, तो आपने उसके लिए मतलब किस तरीके से इस चीज़ को मतलब किया कि वो अपने आप यहाँ पे आए एग्ज़ाम के लिए, तो थोड़ा सा आपने उसे किस तरीके से कूल डाउन किया है?
उसको मैंने कहा बेटा पहले लंबी सांस ले, पानी पी, रिलैक्स कर।
अच्छा। <laughs> नहीं बिल्कुल, माँ बाप का तो इसमें बहुत बहुत बड़ा रोल होता है, क्योंकि वो चाहते ही हैं कि पेरेंट्स की मेरे बच्चा जब एग्ज़ाम में जाए, 2 साल की मेहनत उसकी 3 घंटे में निबट जाती है, तो उसके लिए बिल्कुल उसे प्रिपेयर होना।
हाँ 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 हाँ, बिल्कुल।
Thank you so much ma'am इस चीज़ के लिए।
क्योंकि मैम, हाँ, अगर बच्चे को हम डिमोटिव करेंगे तो वो और ज़्यादा होगा, इसलिए हमने तो कहा बेटा कोई बात नहीं, हो जाएगा।
नहीं बिल्कुल, मोटिवेट करना बहुत ज़रूरी है parent.
बिल्कुल।
Thank you so much ma'am आपके फीडबैक लिए।
Okay ma'am, thank you.
Thank you so much.
Channel Zigyan Eduvision. So जैसे कि आप सब देख सकते हैं, हम NEET के एग्जाम सेंटर के बाहर आ चुके हैं। पेरेंट्स इस वक्त बहुत ज़्यादा नर्वस भी है, टेंस भी है कि क्या होगा क्या नहीं होगा। पिछले 3 घंटे से अपने बच्चों का वेट कर रहे हैं। तो ऐसे ही हम एक मदर से मिले हैं जिनकी बेटी अंदर NEET में पहली बार एग्ज़ाम दे रही है। तो मैम, क्या रहा बच्ची का रिएक्शन, मतलब जब सेंटर आया कि कैसे है, क्या कुछ है, क्या फील कर रही थी वो नया एग्ज़ाम सेंटर पर आने से पहले?
अभी तो पेपर उसने कर दिया एग्जाम, अगर भी दिए हैं, तो ट्रैक करती हूँ कहाँ है, देखती हूँ कैसे पेपर आता है। थोड़ा बहुत मेहनत करती हूँ, देखो किस हिसाब से कैसा देती है पेपर।
बेसिकली अभी वो देखने आई है कि कैसा है नीट का एग्ज़ाम, क्या होता है क्या कुछ नहीं होता है। तो आप मतलब कैसे आपने उसको मोटिवेट किया कि भाई देना है एग्ज़ाम, या कैसे आपने उसको प्रिपेयर कराया कि हाँ नीट के लिए वो देने आए एक बार?
टाइट थी, मैंने कहा कर ले तैयारी जितना हो सकता है तेरे से कर मेहनत, तो वो मतलब करती है, मेहनत भी करती है।
तो अभी आप जैसे बाहर 3 घंटे से बैठे हैं तो आपको क्या फील हो रहा है कि मतलब कैसा रहा होगा उसका एग्ज़ाम, आपको क्या फील हो रहा है इस टाइम एज अ पेरेंट?
और देखो उसकी मेहनत ही बताएगी, अब मैं कर नहीं पाऊंगी।
बिल्कुल ये तो है कि।